Hello friends, welcome back to my channel. Friends, आज मैं आपके लिए सिंगल कलर में बहुत ही प्यारा सा छोटी बूटियों वाला डिज़ाइन लेके आई। तो चलिए फ्रेंड्स, स्टार्ट करते हैं डिज़ाइन बनाना। फ्रेंड्स, इस डिज़ाइन को बनाने के लिए हमें फोर के मल्टीपल प्लस टू करके फंदे लेने होंगे। यहाँ पे मैंने दस फंदे लिए हुए हैं। ये डिज़ाइन हमारा छः लाइनों में बन के कंप्लीट हो जाएगा। डिज़ाइन की फर्स्ट रो सीधी साइड, पूरी रो को हमने सीधा सीधा बुनना है। इसमें फर्स्ट रो बन के हमारी कंप्लीट हो गई है, जो कि हमने सीधी सीधी बुनी थी। अब आते हैं डिज़ाइन की सेकंड रो बैक साइड। पूरी रो को हमने उल्टा उल्टा बुनना है। इससे सेकंड रो बन के हमारी कंप्लीट हो गई है। अब आते हैं थर्ड रो फ्रंट साइड में। अब फ्रेंड्स, यहाँ पे बहुत ध्यान से देखिएगा कैसे करना है। पहले एच के फंदे को आप स्लिप कर लीजिए या बुन लीजिए। यहाँ पे मैं बुन लेती हूँ। अब आगे चार फंदों में हमने डिज़ाइन बनाना है, बहुत ध्यान से देखना है। पहले फंदे को हमने सीधा बुना है। अब यहाँ से हमारा डिज़ाइन शुरू हो रहा है। डिज़ाइन के फंदे हमारे यहाँ से शुरू हो रहे हैं। एक फंदा हमने सीधा बुना, दूसरे फंदे को भी हम सीधा बुनेंगे, इसको निकालेंगे नहीं। इसी फंदे को हम पीछे की तरफ से सीधा बुन लेंगे, यानी एक फंदे से हमारे यहाँ दो फंदे बन गए हैं। फिर तीसरे फंदे को भी हमने यही करना है, पहले सीधा बुनेंगे, फिर इसी फंदे को पीछे की तरफ से हम सीधा बुन लेंगे, यानी एक फंदे से हमने दो फंदे बना लिए हैं। अब चौथे फंदे को हम सिंपल सीधा बुन लेंगे। एच के फंदे को छोड़ करके यही चार फंदे हमने पूरी रो में दोहराने हैं। डिज़ाइन को फिर से रिपीट कर रहे हैं। ये चार फंदों का डिज़ाइन है। पहले फंदे को हम सीधा बुनेंगे, दूसरे फंदे को भी हम सीधा बुनेंगे। इसको थोड़ा लूप को हम थोड़ा ढीला रखेंगे ऐसे खींचते हुए, और इसी फंदे को हम पीछे की तरफ से सीधा बुन लेंगे। तीसरे फंदे को भी हमने ऐसे ही करना है, सीधा बुनेंगे, इस लूप को थोड़ा ऊपर तक लाएंगे और इसी फंदे को हम पीछे की तरफ से सीधा बुन लेंगे, यानी एक फंदे को हमने दो बार बुना है। अब चौथे फंदे को हम सिंपल सीधा बुन लेंगे। लास्ट के एज के फंदे को हम सीधा सिंपल बुन लेंगे। इस तरह डिज़ाइन की थर्ड रो बन के हमारी कंप्लीट हो गई है। अब आते हैं बैक साइड में डिज़ाइन की फोर्थ रो। पहले एज के फंदे को स्लिप कर लीजिए, बुन लीजिए। यहाँ पे मैं बुन लेती हूँ। अब हमने क्या करना है, एक फंदा हम उल्टा बुनेंगे। जो फंदे हमने दो से चार बनाए थे, यानी दो फंदों से हमने चार फंदे बनाए थे, अब ये चारों फंदों को हम ऐसे लेकर के इसको बुनेंगे नहीं, ऐसे ही स्लिप कर लेंगे। जो फंदे हमने सिंगल बुने थे उनको हम उल्टा बुन लेंगे। बीच में दो फंदे हमने उल्टे बुने हैं और चार फंदों को हम ऐसे स्लिप कर लेंगे। ये वो फंदे हैं जो हमने एक फंदे से दो फंदे बनाए थे।
पूरी रो में हमने ऐसे करना है, बीच में दो फंदे हम उल्टे बुनेंगे, यानी चार फंदे हम स्लिप करेंगे और दो फंदे हम उल्टे बुनेंगे। इस तरह डिज़ाइन की फोर्थ रो बन के हमारी कंप्लीट हो गई है। अब आते हैं फिफ्थ रो फ्रंट साइड में। फ्रेंड्स, अब यहाँ ध्यान से देखना है कैसे करना है। एच के फंदे को हम पहले सीधा बुन लेंगे। अब यहाँ पे हमने क्या करना है, ये जो बीच के दो एक फंदे से दो फंदे बनाए थे हमने, इनको हम किनारे पे लाएंगे और जो सिंगल फंदा हमने सीधा बुना था इसको हम बीच में लाएंगे। इसके लिए हमें क्या करना होगा, दो फंदों को ऐसे लेंगे सिलाई में और पीछे जो सिंगल फंदा है इसको हम ऐसे ले लेंगे सिलाई में। अब ये फंदा हमारा बीच में आ गया है और जो दो फंदे बनाए थे हमने एक फंदे से, उसको ऐसे ले लेंगे। अब हमने क्या करना है, ये दो फंदों को एक साथ हम दो का एक कर देंगे और सीधा बुन लेंगे। जो बीच में सिंगल फंदा है इसको भी हम सीधा बुन लेंगे। ये वो वाला फंदा है जो एक फंदे से हमने दो फंदे बनाए थे। इस फंदे को पीछे की तरफ से लेंगे, पीछे की तरफ से लेंगे और ये फंदे सिलाई में ऐसे ले लेंगे। अब जो सिंगल फंदे थे वो बीच में आ गए और जो एक से दो बनाए थे वो हमारे किनारे चले गए। वापस सिलाई में ऐसे लेंगे, इस फंदे को हम सीधा बुन लेंगे। और ये वो फंदा है जो एक से दो बनाए थे, इसको पीछे की तरफ से हमने सीधा बुनना है। इस चीज़ का ध्यान रखिएगा, इस वाले फंदे को हमने बैक लूप से बुनना है। अब आगे फिर से देखिएगा, ये किनारे के वो फंदे हैं जो हमने सिंगल बुने थे, बीच में वो फंदे हैं जो हमने एक से दो बनाए थे। तो जो किनारे के सिंगल फंदे हैं वो बीच में आ जाएंगे और ये दो फंदे ये हमारे किनारे चले जाएंगे। तो सबसे पहले हमने दो फंदों को ट्विस्ट करना है, ऐसे लेंगे और पीछे जो सिंगल फंदा है इसको हम लेफ्ट हैंड की नीडल पे ऐसे ले लेंगे। अब ये अब ये फंदा हमारा बीच में आ गया। अब ये दो फंदों को ऐसे ले लेंगे। अब दो फंदों का एक कर देंगे हम सीधा बुनते हुए और इस फंदे को भी हम सीधा बुन लेंगे। अब इन दो फंदों को भी हमने ट्विस्ट करना है, लेकिन पीछे की तरफ से करेंगे। पीछे की तरफ से ऐसे लेंगे और आगे के दो फंदों को हम लेफ्ट हैंड के नीडल पे ऐसे ले लेंगे। ये सिंगल फंदा हमारा बीच में आ गया है, अब इसको बुन लेंगे। अब ये दो फंदे हैं, इसको पीछे की तरफ से हमने एक साथ दो का एक करना है सीधा बुनते हुए। लास्ट के एज के फंदे को हम सीधा बुन लेंगे। इस तरह डिज़ाइन की फिफ्थ रो बन के हमारी कंप्लीट हो गई है। अब आते हैं बैक साइड में। बैक साइड की सिक्स रो है, ये हमारे डिज़ाइन की सिक्स रो है। इसको पूरा हमने उल्टा उल्टा बुनना है, इसमें कुछ नहीं करना, पूरी रो को उल्टा बुनते हुए हमें कंप्लीट करना होगा। फ्रेंड्स, इस तरह छह लाइनों में डिज़ाइन बनके हमारा कंप्लीट हो गया है। ये हमारी फ्रंट साइड है। फ्रेंड्स, आगे आपने इन्हीं छह लाइनों को बार बार रिपीट करते हुए जाना तो आपका प्यारा सा डिज़ाइन बनके तैयार हो जाएगा। फ्रेंड्स, एक बार ट्राई ज़रूर करिएगा। यदि आपको मेरा वीडियो पसंद आता तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक और शेयर करें। Thank you.